हेलो फ्रेंड्स तो आप लोग कैसे हैं? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं हूँ blogger suhana shukla और आपका मेरे चैनल पर स्वागत है। अभी यहाँ पर ये जो हमारा न्यू किचन बन रहा है, वो अभी इतना ही कंप्लीट हुआ है और हम जा रहे हैं आज खिड़की दरवाजे लेने के लिए। पहली बार जा रही हूँ, मुझे कुछ भी आइडिया नहीं है कहाँ कैसे क्या जाना है, बट मैं अपने कोचिंग वाला बच्चा है ना हमारा, तो उसके साथ जा रही हूँ मैं। और दोपहर का करीब तीन बज रहा है। मेरा अभी आजकल ना दोपहर में ही जाना होता है, इसलिए क्योंकि अभी लंच टाइम चलता है इतने टाइम, तो जो भी मज़दूर हैं, जो भी भैया लोग हैं, वो यानी लंच में चल जाते हैं, तो मैं फिर चली जाती हूँ। तो मैं यहाँ पर आई हूँ पहले पैसे निकालने के लिए एटीएम, उसके बाद मैं जाऊँगी खिड़की दरवाजे देखने के लिए। तो यहाँ पर मैं आ गई हूँ, आप लोग देख सकते हो कुछ खिड़कियाँ और यानी जो वेंटिलेशन होता है वो किचन के लिए खिड़की और हॉल के लिए खिड़की। तो
कौन वाली दुई वाल बता रहे थे
हाँ एक मजबूत रखा था इस साइड, यही था क्या?
पीछे रखेंगे।
कहाँ पर उस साइड रखा है? ये ये ब्लू नहीं देखा था शायद हम लोगों ने, वो मैरून टाइप का था, ये नहीं था, वो मैरून कलर में था।
नहीं जो ही रखो तो होता तो।
तो फिर वो मैरून हो गया। ये नहीं देखे थे ना भैया अपन ने, ये नहीं देखे थे,
कौन देखो?
मैरून वालो देखो।
वही देखे थे। चलो तो फिर वही।
साढ़े छह फीट वालों।
भाई कब्जा तन को लगा दो।
साढ़े छह फीट वालों।
हम्म।
हाँ और जो चौखट है ना जी मतलब अपन दूसरे दरवाजे लगाना है।
वो दो चार पक्का मिल जाएगा हमारे।
अपन को तो एक ही लगाना है।
हाँ।
हाँ तो वही ठीक है, खिड़की देख लेते हैं।
और मैम तो लगा ही रहा हूँ।
कौन से कौन से दरबार चाहिए आप? कैसे चाहिए?
हाँ ये है, यही है ना।
तो मैंने ये दरवाज़ा और कुछ वेंटिलेशन और खिड़कियाँ किचन के लिए, हॉल के लिए, तो वो मैंने ले ली है, क्योंकि मैंने पहले पता किया था कि लकड़ी का दरवाज़ा जो प्लाई वगैरह वाला रहता है वो कैसा रहेगा, जो डिज़ाइनर चले हैं आजकल, यानी बहुत लोग उसको लगवाते हैं अपने घरों में। मैंने उसको भी पूछा था, बट वो ना बारिश में ख़राब हो जाएगा क्योंकि हमको ना सामने ही लगवाना है, इसलिए फिर मैंने उसको नहीं लिया। मैंने बोली ख़राब हो जाएगा, हालाँकि उसमें डेंटिंग पेंटिंग समय समय पर करते रहेंगे तो वो ऐसे तो, पर यह है कि इंसान की जब गारंटी नहीं है फिर तो ये तो चीज़ें हैं। तो मैंने बोला ठीक है, अच्छा लोहे का ही रहेगा ठीक, क्योंकि लोहा ठोस रहता है और हमारे लिए सेफ्टी के लिए भी ठीक है।
तो यहाँ पर बस मैंने गेट वेंटिलेशन और खिड़कियाँ वगैरह ले ली थी और ये सामने जो पीछे गेट रखा हुआ ना, उसी को मैंने देखा था लेने के लिए। तो अब मैंने वही लोहे का गेट वगैरह ले लिया है। उसके बाद यहाँ पर ये लोडिंग ऑटो में मैंने रखवा दिया है। अब मैं घर की तरफ़ जा रही हूँ, घर जाऊँगी जब तक ये ऑटो भी आ जाएगा पीछे पीछे। तो ये देखो, ये दरवाज़ा आ चुका है घर में। तो जो पहले लगा हुआ था उस दरवाजे को हम निकाल दे रहे हैं।
तो फ्रेंड्स अभी हो रहा है शाम का समय और मैंने पानी भर दिया है। यहाँ पर यहाँ पर वो टंकी रखी हुई है, उसको भर दिया है, क्योंकि यहाँ पर काम लगता है ना तो यहाँ पर पानी की ज़रूरत होती है। और अब चलते हैं वहाँ पर वहाँ पर देखते हैं क्या हाल है। ठीक है?
तो यहाँ पर गेट लग चुका है, आप लोग देख सकते हो। कुछ समय बाद मैंने शूट किया था और अभी मुझे बहुत प्रॉब्लम जा रही है, मेरे मोबाइल में ना स्पेस नहीं रहता है, तो मैं ना एक एक वीडियो एडिटिंग करके और अपलोड में कर देती हूँ, फिर मैं गैलरी में जगह बनाती हूँ, तो शूट ही नहीं होता है, स्पेस नहीं होता है। तो शूट करने के लिए बहुत कुछ होता है, बट जो जो समझ में आता है कि हाँ ये ठीक रहेगा तो वो मैं शूट कर लेती हूँ। और हालांकि मैं आप लोगों को जो भी चीज़ हो रहा है सभी चीज़ें मैं शेयर करती हूँ और करूँगी। तो यहाँ पर ये गेट है और बड़ा ही ठोस गेट था। ये दीवार कंप्लीट हो जाएगी। तो इसका मैं बता देती हूँ ये दीवार कैसी हो रही है। जो हमारा किचन था, पुराना किचन, तो उसको हमने थोड़ा सा दीवार है उसको तोड़वा कर हमने थोड़ा सा आगे खिसका कर यहाँ से बनवा रहे हैं, जिसमें कि वो हॉल बन जाएगा और काफ़ी जगह निकल गई है। शुक्ला जी ने जैसा बोला था बिल्कुल उन्हीं के अनुसार मैं बनवा रही हूँ। मुझे आइडिया नहीं था कैसे क्या बनवाना है, बट उन्होंने कहा था हम ऐसे ही बनवाएंगे, तो मुझे सारा कुछ ध्यान था कि कैसे बनवाना है। तो यहाँ पर भी बड़े ज़ोर शोर से काम चल रहा है, जल्दी जल्दी काम हो रहा है।
फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग। तो आप लोग कैसे हैं? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं हूं ब्लॉगर suhana shukla और आपका मेरे चैनल पर स्वागत है। मैंने आज मालूम क्या किया, अभी तो मॉर्निंग टाइम में लेट हो गई हूँ मैं और नल भी नहीं आए हैं। तो यहाँ पर तो अभी साफ़ करना है, बर्तन धोले हैं अभी, जल्दी से यहाँ पर क्लीन करके मुझे नहाने जाना है। और लाइट भी नहीं है, सारी रात से लाइट गोल है, है ना। पर अच्छा हुआ मैंने है ना पावर बैक चार्ज कर दिया था, तो पावर पावर बैक भी चार्ज हो गया। और यहाँ पर अभी ना सिंचाई करनी है हमको, देखो कितना बज रहा है, जल्दी से नहा के आना है मुझे, क्योंकि फिर अभी कोचिंग आ जाएगी। और ये नेल पेंट कैसा लग रहा है ना, अच्छा लग रहा है। बैठे बैठे आर्ट किया मैंने, ऐसे ही सिंपल वाला। तो श्रेया भी उठी है तो वो बाहर गई है ब्रश करने के लिए। और यहाँ पर गेट लग चुका है, देख सकते हो आप लोग, दिखाती हूँ बैक कैमरा।
मैंने बर्तन धो
और अभी यहाँ पर साफ़ करना है, है ना। ये देखो ये गेट लग चुका है। और ये देखो यहाँ पर ऐसे इस तरीके से।
ये दीवार और ये गेट गेट कैसा लग रहा है बताइएगा, है ना। बाद में ना, बाद में ये दीवार टूट जाएगी, है ना, तो बाद में टूटेगी, अभी नहीं टूटेगी। अच्छा लाइट आ गई, लाइट आ गई, ये देखो फ़ैन ऑन हो गया है, लाइट आ गई। तो लाइट बंद कर देते हैं, मोबाइल भी चार्ज में लगाना है। यहाँ पे ये हमारा किचन बन रहा है। मैंने एक दिन कहा था ना कि मैं यहाँ पर किचन बनवाऊंगी, तो ये बन गया है किचन, देख सकते हो आप लोग, लंबे में बना हुआ है। चलो तो अब आएंगे, नल लग रहा है क्योंकि लाइट आ गई ना तो नल भी आ जाएंगे। तो जल्दी से इस रूम का क्लीन कर लूँ, बहुत फैला हुआ है, मालूम है घर वगैरह बनता है ना तो बहुत फैला रहता है, बहुत ज़्यादा। थोड़ा सा डर बस लगता है कि क्या पता ये सब हो पाएगा कि नहीं, पर धीरे धीरे बस हिम्मत रखी हुई हूँ कि अच्छे से हो जाए, कोई विघ्न बाधा ना आए, क्लियर काम हो जाए और समय के अंदर ही हो जाए, ज़्यादा समय ना ले पाए। और ये तो अपने हाथ में है नहीं है, क्योंकि जितना समय लगेगा घर बनने में, दो तीन दिन एक घंटा तो लगता ही नहीं है, बहुत टाइम लगता है, चाहे कितना ही काम करवाओ। एक हमारे यहाँ जब ये हमारे पास पहले ये प्लेटफॉर्म नहीं था तो मैं नीचे ही खाना बनाती थी, वो कुकर भस्ट हुआ था ना तो टूट गया था पूरा, तो मैं नीचे ही खाना बनाती थी। तो इतने से काम के लिए, इतना जो है इतने से काम के लिए ना मुझे यानी करीब दो दिन लगे थे। मुझे नहीं, यानी ये काम जब चल रहा था तो दो दिन लगे हुए थे। तो फिर तो ये पूरा छत वत डलवाना है तो इसमें तो टाइम लगना ही है। और मैंने करीब दो महीने का समय लिया है कि दो महीने में ये सारा कुछ काम हो जाए। देखते हैं कैसे हो पाता है कि नहीं। अभी तो चार ही दिन हुए हैं और चार दिन में ऐसा लग रहा है जैसे कि पंद्रह बीस दिन हो गए हैं। धीरे धीरे यानी काम तो अच्छा स्पीड में हो रहा है, बट जो नी वगैरह पिलर वगैरह डालना ना उसमें टाइम लग रहा है बहुत ज़्यादा, क्योंकि दस दस फीट खुदाई होना, उसमें फिर जो भी गिट्टी वाला मसाला डालना और यही सब मैं फिर आगे पीछे देखना। तो अभी ना मैं बहुत जितना हो सक रहा उतना मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। खाने पीने में मैं नहीं शेयर कर पा रही हूँ कि क्या खाना बनाया, जो भी है जल्दी से बना के, क्योंकि फिर हमको ना दो घंटे हमारे सुबह शाम कोचिंग में चले जाते हैं, दो दो घंटे, और नौ बजे से काम स्टार्ट होता है, है ना। तो देखते हैं जो भी है मैं आप लोगों के साथ शेयर करती जाऊंगी। तो अभी तो मैं जाऊं जल्दी से एक किचन क्लीन करूं और पोंछा ओछा लगाना है, क्योंकि पूरे में ना धूल धूल हो गई है, अजीब से दाग।
आ बेटा।
पोछा आप मत लगाना
पोछा अच्छा पोछा श्रेया लगाएगी?
क्योंकि आप तो लगाते हो तो वैसे ही हो जाता है।
चलो ठीक है। देखो इस तरीके से ये पूरा दाग दाग बन जाते हैं, कितना ही साफ़ करो क्योंकि बाहर के पैर आते हैं, फिर अंदर हो जाते हैं तो ऐसे दाग बन जाते हैं। और मैंने तो दो, इतने बर्तन थे तो मैंने यहीं पर साफ़ कर लिए बैठ के और बर्तन धुल गए हैं और पानी वानी भी फेंक दिया मैंने। आज अभी नल आ जाएँगे तो ये सारे कुछ बर्तन मैं भर लूँगी। अभी ना छोटे छोटे बर्तन जो मुझे समझ में आ रहे सारे मैं भर के रख रही हूँ। और श्रेया क्या कर रही है? झाड़ू लग रही है? मैंने तो लगा दी थी झाड़ू।
देख लीजिए।
मैंने इतना लगाया, बहुत गंदा था यहाँ पे। ये ये जो मैं खिड़कियाँ लेके आई हूँ, ये देखो।
ऐसे थोड़ी ना लगाई जाती है झाड़ू।
ये खिड़कियाँ लेकर आई हूँ। ऐसी नहीं लगाई जाती झाड़ू, कैसी लगाई जाती है?
ऐसा तो चले।
आई पता चलेगा। ओके, चलो, पानी भर रहा है तो मैं जाऊँ, पहले कर लूँ जल्दी से ना, छोटी बाल्टी में पानी दे दे तो। छोटी बाल्टी में पानी लेके गैस क्लीन कर लूँ।
जाकर पूछ मेरे पापा से कितनी लाडली थी मैं उनकी।
अच्छा।
मेरे पापा हमेशा मुझे बोलते थे, बेटा खुद को इतना संवार लो कि पाने को कद्र हो और खोने को अफसोस।
हम्म वेरी गुड। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो यहीं तक है। मिलेंगे आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय। वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। आप लोगों के एक लाइक एक शेयर से मुझे बहुत हेल्प मिलेगी।